हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 1.3 स्टार्ट करने वाले हैं। आपको मैंने लास्ट वीडियो में 1.2 एकदम डिटेल में समझाया था, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो जरूर देख लेना ताकि आपका बेसिक क्लियर रहे और फिर आगे क्वेश्चन आपसे समझ में आए। बहुत सारे बच्चे मुझे बोल रहे थे सर एग्जाम्पल भी करा दीजिए, कमेंट कर रहे थे। तो हाँ भाई, मैं एग्जाम्पल भी कराऊंगा, लेकिन पहले एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेते हैं ना, एक्सरसाइज ज़्यादा जरूरी है पहले, बाकी एग्जाम्पल भी जरूरी है लेकिन वो आप देख सकते हो, उसमें तो आंसर दिया ही हुआ है। तो पहले एक्सरसाइज पूरा पूरा कंप्लीट करते हैं फटाफट, उसके बाद फिर हम लोग एग्जाम्पल भी करेंगे, टेंशन नहीं लेने का। पूरा का पूरा आपका क्लास 10 जो है ना मैथ मैं कराने वाला हूँ, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, मेरे ऊपर छोड़ दो, बस पढ़ाई मन लगा करके करना है आपको, ठीक है। तो ये हमारा एक्सरसाइज 1.3 स्टार्ट करते हैं आज। और इसके भी अगर एक वीडियो मान लो कंप्लीट नहीं हो पाता है पूरा एक्सरसाइज, तो मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा और ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा। देखो दो चीज़ें हैं, एक चीज़ होता है कि शो करना है ये जो नंबर है वो इरेशनल है, और दूसरा होता है प्रूव करना है कि ये जो नंबर है वो इरेशनल है। कैसे करना है शो और कैसे करना है प्रूफ, आइए मैं आपको कॉपी में समझा दूँ। तो देखो यहाँ पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो है 1 बाई में √2, ठीक है। अब देखो जो आपकी बुक में, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि आपके बुक में जो हिंट वगैरह दिया हुआ होगा ना, कई बार बच्चे उसको देख करके कंफ्यूज हो जाएंगे कि पहला वाला जो क्वेश्चन है उसका हिंट उतना लंबा चौड़ा दिया हुआ है, दूसरे वाले का इसी का सेकंड पार्ट जो है उसको छोटा सा दिया हुआ है, तो ऐसा क्यों किया है? तो देखो यार, मैं तुम लोगों को क्लियर बताता हूँ, इसीलिए मैं बोला था कि एनसीईआरटी जरूर पढ़ना। जब तुम्हारे पास √2 को, √3 को या √5 को जब इरेशनल प्रूव करने के लिए आएगा ना, तो जो आपके बुक में हिंट वाला जो दिया हुआ है ना, पहले क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट का हिंट, उस मेथड से किया जाता है। मैंने आपको एनसीईआरटी के बुक में भी सिखाया था। और उसके अलावा इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 14 तक, सारे क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, जो ईजी मेथड है, जो मैंने आपको एनसीईआरटी में भी ईजी तरीके से सिखाया था, वो मेथड यूज़ करके हम लोग उसको इरेशनल प्रूव कर सकते हैं। ओके, केवल इन टाइप से जो क्वेश्चन आते हैं ना, केवल रूट में 2 हो गया, √3 या √5, इस टाइप से क्वेश्चन को लिए हम लोग को डिटेल में बहुत लंबा बनाना पड़ता है, ठीक है। जहाँ पर हम लोग उसको डिवाइड वगैरह वाला जो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, वो सब मैंने आपको एनसीईआरटी में सिखाया है डिटेल में, ठीक। तो वो वीडियोज़ भी आप जरूर देखना, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि दोनों को बुक को मिला मिला के पढ़ना। तो ऐसे जब क्वेश्चन आएंगे ना, इस टाइप से क्वेश्चन 1 बाई में √2 या फिर 7 बाई √5 जो क्वेश्चन आपके बुक में दिए हुए हैं RD Sharma में, तो इसको कैसे करना है, यहाँ पर स्टार्टिंग ऐसी करना है कि मान लेते हैं कि 1 बाई √2 एक रैशनल नंबर है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए ले लिए हम लोग कि एज्यूम कर लिए थोड़ी देर के लिए कि ये रैशनल है। तो अगर ये रैशनल है तो ये किस फॉर्म में होगा, तो ये इस फॉर्म में होगा, 1 बाई में √2 is equal to a by b के फॉर्म में होगा। ए बाई बी के फॉर्म में यानी कि हमारा फ्रैक्शन के फॉर्म में है ना, जहाँ पर हमारे पास b is not equal to बस 0 लिख दो, या फिर ए और b is any integer. पूरा पहले चलो जो पहला क्वेश्चन है तो पूरा मैं डिटेल में लिख देता हूँ। यहाँ पर आप ऐसे लिखोगे a and b are integer, ये हमारे कोई भी इंटीजर्स है, कोई भी नंबर्स है, एंड b is जो डिनोमिनेटर है वो not equal to 0 है, ठीक है। ये हमारा पहला स्टेटमेंट होता है यहाँ पर से कि ए और बी जो हमने लिया है वो इंटीजर है, क्योंकि हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में यही ना होता है, जो डिनोमिनेटर होता है वो कभी भी हमारा इक्वल टू 0 नहीं होता है।
ओके, अब क्या करना है, तो अब बहुत ही आसान काम करता हूँ मैं आपको। देखो इसको उल्टा कर दो केवल, ये जो √2 है इसको ऊपर ले जाओ, है ना, इसको रिवर्स घुमा दो, ये ऊपर चला जाएगा √2 और 1 नीचे आ जाएगा, और इक्वल के उस साइड में जो b है वो ऊपर चला जाएगा और a नीचे आ जाएगा। हमने डायरेक्ट इन्वर्स कर दिया, आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के थ्रू भी कर सकते हो, यही चीज़ को ऐसी बनेगा क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर भी। यानी कि आपका √2 जो है वो इक्वल आ गया b divide by ए के। अब हम लोग क्या जानते हैं, यहाँ पर देखो इसको ऐसे लिखोगे ना, इसको आप इक्वेशन नंबर 1 ले सकते हो, ये जो हमारा इसको इक्वेशन नंबर 1 मान लो, और यहाँ पर ये लिखो कि हमारे पास a by B जो था, a divide by b is rational, a by b जो था वो रैशनल था, हम लोग जानते हैं कि अगर फ्रैक्शन के फॉर्म में तो रैशनल होगा, इसीलिए अगर अपन उसको उल्टा कर दिए तो वैल्यू में चेंज थोड़ी होगा, बस उल्टा हो गया है वो, तो ये भी तो हमारा रैशनल ही होगा ना, तो is also rational, ठीक है, ये भी क्या होगा, एक हमारा रैशनल होगा। अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि from equation number 1, equation number 1 में अगर अपन देखें तो अगर b by A rational है तो √2 भी एक रैशनल नंबर हो जाएगा, √2 is rational number from equation 1, √2 जो हो गया वो एक रैशनल हो गया। लेकिन √2 रैशनल नहीं होता है, हमने ये चीज़ पहले भी सीखा है कि रूट के अंदर कभी भी कोई प्राइम नंबर आए, जैसे 2 आ जाए, 3 आ जाए, 5 आ जाए, जो रूट से बाहर नहीं निकलते हैं तो वो इरेशनल होते हैं। तो √2 क्या हो जा रहा है हमारे, एक रैशनल हो जा रहा है, और ये गलत हो गया यहाँ पर। यहाँ पर जो हमने माना था ना जो चीज़, वो यहाँ पर क्या हो जा रहा है, उल्टा पड़ जा रहा है हमारे ऊपर। तो यहाँ पर जब इसको ऐसे लिखोगे कि √2 एक रैशनल हो जा रहा है इक्वेशन नंबर 1 से, जो कि एक कॉन्ट्राडिक्शन है, which is a contradiction, ठीक है। शॉर्टकट में यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं, बाकी वहाँ पर हमने डिटेल में लिखना सिखाया था एनसीईआरटी में, बाकी इतना भी लिखोगे एग्जाम में ना तो ये भी सही हो जाएगा। तो कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है, कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब कि लड़ाई हो जाना, विरोधाभास हो जाना, जैसे तुम्हारा तुम कुछ और बोल रहे हो, पापा जी कुछ और बोल रहे हो, उसको बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर √2 जो है रैशनल हो जा रहा है, लेकिन हम लोग जानते हैं कि √3 इरेशनल है और ये कॉन्ट्राडिक्शन है, और कॉन्ट्राडिक्शन की वजह से यानी कि ये गलत सलत हो गया। और ये कॉन्ट्राडिक्शन क्यों हुआ था, क्योंकि हमने 1/√2 को एक रैशनल मान लिया था शुरू में। हम लोग को ये जो कॉन्ट्राडिक्शन हुआ ना, इसका रीज़न था 1/√2 को रैशनल मानना। तो यहाँ पर आप लिख भी सकते हो चाहो तो कि this contradiction arise because we assume 1/√2 is rational, यानी कि हमारा जो कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है वो इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने एज्यूम किया था 1/√2 को एक रैशनल। चाहो तो लिख लो, नहीं भी लिखना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, इतना भी लिखो तो काम बन जाएगा, और इतना ही लिखो मेरे हिसाब से, टाइम बचा एग्जाम में। तो इसलिए यहाँ पर से, या फिर हेंस करके फाइनली लिख दो, हेंस हमारा 1/√2 जो होगा वो क्या होगा, is an irrational number. तो अगर तुमने ये चीज़ समझा, पहला क्वेश्चन अगर तुमने समझ लिया भाई वो, तो तुम्हारा पूरा का पूरा क्वेश्चन बन जाएगा। अगर ये नहीं समझ में आया तो कोई नहीं बनेगा। मैं एक बार जल्दी से रिपीट करता हूँ। आपको जो भी दिया हुआ उसको एक रैशनल मान लेना है, अगर रैशनल है तो वो ए बाई बी के फॉर्म में हो जाएगा। फिर क्या करो कि जो भी हमारा नंबर है उसको यहाँ पर उल्टा इसलिए हमने किया ताकि हमारा जो √2 है वो न्यूमरेटर में चला जाए, बस इसीलिए हमने उल्टा किया, दूसरे क्वेश्चन में जरूरत ही नहीं पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर केवल √2 को इस तरीके से ले आया। कभी भी जब हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे इस टाइप से तो वहाँ पर हम लोग रूट वाले वैल्यू को एक तरफ करेंगे, और बाकी सबको एक साइड करेंगे। तो इधर हमारा b by ए हो गया। तो हमने ये देखा कि ये हमारा एक क्या है, रैशनल नंबर है, तो ये भी एक रैशनल हो जाएगा। यहाँ पर ये कॉन्ट्राडिक्शन हो गया क्योंकि ये तो रैशनल है लेकिन ये रैशनल हो ही नहीं सकता। और ये कॉन्ट्राडिक्शन क्यों हुआ, क्योंकि हमने इसको रैशनल मान लिया था इसलिए कॉन्ट्राडिक्शन हुआ। तो हम ना अपना जो माने थे हम लोग ना उसको उल्टा कर देंगे, बोलेंगे नहीं भैया हमने गलत माना था, ये क्या होगा, एक इरेशनल होगा। तो बस यहीं पर हमारा जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट होगा। ये पहला क्वेश्चन था इसलिए बहुत डिटेल में मैंने समझाया। अब हम लोग जो सेकंड पार्ट इसका देखो तो हम फटाफट बनाते हैं। तो देखो यहाँ पर हमने क्या दिया हुआ है, 7√5 दिया हुआ है और इसको इरेशनल प्रूफ करना है। तो मान लेते हैं कि हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि ये क्या होगा, एक रैशनल होगा। अगर ये रैशनल है तो फिर से हम सेम टू सेम चीज़ें ना, स्टेटमेंट सब मैं नहीं लिखूंगा, जो स्टेटमेंट्स मैंने एक बार लिख दिया ना, अब हर क्वेश्चन में आपको सेम स्टेटमेंट लिखना है, बस मैं आपको समझाते जाऊँगा। ये जो होगा हमारा ए बाई बी के फॉर्म में होगा। ओके, अब आपको क्या करना है, 7 को उधर ट्रांसफर कर देना है। तो √5, यहाँ पर अपने को लेफ्ट में बस केवल रूट वाले वैल्यू को रखना है। तो √5 इक्वल टू हो जाएगा आपका ए और डिवाइड बाई में 7b हो जाएगा। 7 यहाँ पर मल्टीप्लाई में तो इधर जाकर के बी से मल्टीप्लाई हो जाएगा डिवाइड के साथ, है ना, यानी कि यहाँ जो था यहाँ पर चला जाएगा, न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर चला जाएगा ये। तो अब यहाँ पर हमारे पास क्या होगा कि हमने ये देखा कि ए बाई बी जो है वो क्या है, रैशनल है, ठीक है, ए बाई बी रैशनल है, इसलिए हमारा ए डिवाइड बाई 7b जो होगा वो भी क्या होगा, रैशनल ही होगा। अगर भैया रैशनल में हम लोग 7 का मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो उससे वैल्यू थोड़ी चेंज हो जाएगा, वो इरेशनल थोड़ी बन जाएगा। रैशनल में रैशनल का मल्टीप्लाई करो तो वो रैशनल ही रहता है। तो बस यहाँ पर फिर सेम टू सेम आपको वही चीज़ पूरा पिछले वाला उतार देना है कि फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 से हमारे पास ये जो √5 है, √5 वो एक रैशनल हो जा रहा है, √5 is a rational, जो कि हमारा क्या है, एक कॉन्ट्राडिक्शन है। तो which is a contradiction, ठीक है, ये क्या हो गया, एक कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। इसलिए जो √5 के साथ 7 भी दिया था ना, तो दोनों को उतारोगे, 7√5 is a an irrational number, खत्म खेल। तो जो जो चीज़ें पहले लिखा था मैं बस उसी को रफली लिख रहा हूँ और आगे भी नहीं लिखूंगा, और स्पीड में लिखूंगा। तो ये हमारा सेकंड वाला भी कंप्लीट हो गया। थर्ड वाला और फोर्थ वाला सेम टू सेम है, वहाँ पर 6 प्लस √2 दिया हुआ है और यहाँ पर 3 माइनस में √5 दिया हुआ है। तो मुझे लगा कि बच्चे लोग हो सकता है माइनस में कंफ्यूज हो जाए, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन ले लिया है। थर्ड वाला तुम लोग अपने से बना लेना, सेम टू सेम ऐसे ही बनेगा। यहाँ पर हमने इसको रैशनल मान लिया, इसका मतलब कि ये जो होगा हमारा ए बाई बी के फॉर्म में होगा, है ना, रैशनल है इसलिए ए बाई बी के फॉर्म में होगा। अब क्या करो कि -5 को उधर ले जाओ और ए बाई बी को इधर ले आओ, ठीक है, क्योंकि हम लोग को ये माइनस में नहीं चाहिए, अपने को ये प्लस में ही चाहिए। ओके, तो ये हो जाएगा आपका कुछ इस तरीके से, 3 का 3 यहाँ पर रहेगा, ये जो ए बाई बी है इधर आकर के माइनस का ए बाई बी हो जाएगा, उधर प्लस वाला था हम लोग इधर ले आएंगे डायरेक्ट डायरेक्ट उठा करके, हम लोग प्लस से माइनस में ला रहे हैं ना, वो कर रहे हैं, और ये माइनस वाला उधर जा करके प्लस में हो जाएगा। ऐसे भी कर सकते हो तुम लोग, डायरेक्ट भी कर सकते हो। दूसरा इसका लॉन्ग मेथड क्या हो सकता है भाई, तो आप लोग यहाँ पर माइनस का √5 को ऐसे ही रहने दो, इक्वल के उस साइड में ए बाई बी जो है उसको रहने दो, ये जो 3 उधर जा करके माइनस का 3 हो गया। अब आप लोग क्या करो कि इसमें से दोनों में से माइनस की साइन को कॉमन ले लो, तो यहाँ पर से माइनस की साइन को जब बाहर निकालोगे आप तो इधर भी माइनस की साइन बाहर निकलेगी और ये हो जाएगा आपका जो प्लस में थे वो माइनस में हो जाएंगे, माइनस ए बाई बी, और ये माइनस वाला प्लस का 3 हो जाएगा।
फिर माइनस से माइनस को कैंसिल कर दो, क्योंकि यहाँ पर -1, ये भी -1 है मान लो, तो ये √5 इक्वल टू आपका 3 को पहले लिख दो, क्योंकि अब ये माइनस वाला बाद में लिखना चाहिए, ज़्यादा अच्छा वही दिखता है, तो माइनस में ए बाई बी हो जाएगा। तो ऐसे भी कर सकते हो, ये लॉन्ग मेथड है, बाकी मैं तुम लोग को शॉर्ट मेथड ऐसे समझा दिया, क्योंकि कई बार बच्चे लोग कंफ्यूज आएंगे सर ये तो डिनोमिनेटर से आ रहा है इधर, तो ये न्यूमरेटर में जाना चाहिए था, वैसा कुछ नहीं है, हम लोग इसको साइन चेंज कर रहे हैं बस। तो ये इस तरीके से हो गया। अब बस आपको वही काम करना है, इसको ले लेना है क्वेश्चन नंबर 1 और यहाँ पर लिख देना है कि भाई ए डिवाइड बाई बी जो था वो क्या था, वो तो रैशनल था, ठीक है, और यहाँ पर इसलिए 3 माइनस में ए डिवाइड बाई बी जो होगा वो भी ऑल्सो क्या होगा, एक रैशनल नंबर होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं किसी रैशनल में से रैशनल को माइनस करो तो रैशनल ही आता है, राशन लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं। तो इसलिए यहाँ पर फिर से वही कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, क्योंकि हमारा लेफ्ट वाला अगर रैशनल है तो राइट वाला भी रैशनल होगा, तो √5 यहाँ पर रैशनल हो गया, सेम टू सेम जैसे पहले वाले क्वेश्चन में किया था, पूरा वही चीज़ है ना भाई, कुछ अलग नहीं है। पहला क्वेश्चन नंबर 1 में भी पूरी चीज़ें सेम टू सेम है, ठीक है। मैं तुम्हें क्वेश्चन नंबर 2 भी दिखा देता हूँ, वही चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 में prove that numbers are irrational वाला है, तो इसमें कुछ नया कौन सा दिख रहा है, ये वाला तो सेम टू सेम ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा, ये वाला सेम टू सेम ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा, ये और ये सेम टू सेम क्वेश्चन है, ठीक है ना। मैं कर देता हूँ तुम लोगों का ये वाला सॉल्व, ये वाला और ये वाला थोड़ा समझा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर अब 2 को हम लोग ऊपर नीचे नहीं करेंगे, हम लोग डायरेक्ट ट्रांसफर करके कर लेंगे, भाई ऊपर नीचे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो इन दोनों को मैं जल्दी से बता देता हूँ। तो देखो यहाँ पर फिर वही काम किया हमने, 2/√7 को रैशनल ले लिया, तो ये हो जाएगा आपका 2/√7 इक्वल टू ए बाई में बी, वही वाला जो जो पहले स्टेटमेंट था सब देखो भाई क्वेश्चन नंबर 1 में जो मैंने स्टेटमेंट लिखा है सेम टू सेम स्टेटमेंट उतारना है सारे क्वेश्चंस में, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर से हम लोग इस 7 को उधर ले जाएंगे, हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं हम लोग। अच्छा फिर वो आप उल्टा भी कर सकते हो, डायरेक्ट उल्टा भी कर सकते हो, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था। चलो उल्टे करके बता देता हूँ, क्योंकि मैंने वहाँ पर भी उल्टा किया था ना, इसको उल्टा कर देता हूँ, ये भी मेरा उल्टा हो जाएगा इस तरीके से। फिर 2 को इधर भेज दो तो √7 जो होगा वो इक्वल हो जाएगा 2b divide by ए के, ठीक है। ये बन गया 2b divide by ए। तो बस यहाँ पर फिर वही चीज़ लिखना है कि a by b is R for rational, इसलिए जो 2b divide by ए है वो भी क्या होगा, ऑल्सो रैशनल, खेल खत्म। अब यहाँ पर ये रैशनल है और इधर इरेशनल आ गया तो कॉन्ट्रडिक्शन फिर हो गया, तो वही सब जो जो था उतार देना, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट में क्या है यार, चलो बनाइए लेते हैं, जब इतना बना रहे हैं तो सेकंड वालों को बता देता हूँ फट से। ये हो जाएगा आपका 3 डिवाइड बाई 2 √5, ठीक है। तो इसको भी रैशनल मानोगे तो ये भी ए बाई बी के फॉर्म में हो जाएगा। तो यहाँ पर से हम लोग को देखो बस √5 जो भी रूट वाला वैल्यू बस उसको यहाँ पर रखना है, बाकी सबको फेंक देना है दूसरे तरफ। पहले तो मैं उल्टा कर देता हूँ ताकि ये मेरे न्यूमरेटर में आ जाए। तो ये हो जाएगा 2 √5 डिवाइड बाई में 3 इक्वल टू बी बाई में ए हो जाएगा। इसको भी हमने उल्टा कर दिया, इसको भी उल्टा कर दिया। अब हम लोग क्या करते हैं, इनको उधर ट्रांसफर कर देते हैं। तो √5 यहाँ पर रह जाएगा बेचारा अकेले, ये 3 ऊपर जाके 3b हो जाएगा, 2 नीचे आकर के 2a हो जाएगा। तो यहाँ पर भी वही चीज़ हो गया सेम टू सेम कि हमारे पास a by B जो था वो क्या था, is rational, तो इसलिए 3b divide by 2a जो होगा वो भी क्या होगा, वो भी एक रैशनल नंबर ही होगा, और ये इधर इरेशनल आ गया, तो rational equal to irrational is the contradiction, खेल खत्म, ठीक है। तो चलो हटाओ, दिमाग नहीं खराब करते इतना। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 1 और 2 कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 3 देखो यार अपने से बना लेना। देखो जो जो फालतू क्वेश्चन है उसको मैं नहीं करा रहा हूँ, ठीक है।
ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर जो मैंने 4 वाला बनाया ना, माइनस वाला, सेम टू सेम ऐसे ही बनेगा। यहाँ पर भी कॉन्ट्राडिक्शन, रुको तुम लोग दिखा देता हूँ। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि तुम लोग को मैं टाइम वेस्ट करूँ या तुम लोग को मैं रटवाऊँ। रटवाने का मतलब क्या हुआ कि जैसे अगर मान लो मैं इन सभी क्वेश्चंस को लिखता हूँ, सेम टू सेम चीज़ों को लिखता हूँ, तुम लोग बस रटोगे और फिर मेरा देख करके छाप दोगे अपने नोट्स में, जो कि मैं नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ तुम्हारा मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊँ, जहाँ पर कुछ मुश्किल क्वेश्चन लगे उनको मैं केवल सॉल्व कराना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये वाला तुम लोग आराम से बना सकते हो 3 वाला, ठीक है। चलो मैं 4 5 वाला का शुरू शुरू का थोड़ा समझा देता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा सा यहाँ पर रूट वाला दिया हुआ है, तो बच्चे लोग हो सकता है थोड़ा सा डरे, लेकिन जो होशियार बच्चे हो तो बिल्कुल नहीं डरेंगे। तो मैं थोड़ा थोड़ा स्टार्टिंग का हिंट दे देता हूँ इसको कैसे करना है। 4 5 6 देखो हमको कितना दिया था, 4 माइनस में 5√2 दिया था, हम लोग इसको रैशनल ले लिए, तो इसका मतलब कि 4 माइनस में 5√2 जो होगा वो इक्वल हो जाएगा a by B में, ठीक है। अब यहाँ पर से फिर वही सब काम करेंगे हम लोग, पहले तो इस 4 को ट्रांसफर कर देता हूँ, फिर एक काम करता हूँ जो रूट वाला है ना इसको उधर ट्रांसफर कर देता हूँ, इसको इधर ले आता हूँ, तो ये 4 रहेगा, माइनस का मेरे पास a divide by B हो जाएगा, ठीक है। ये प्लस वाला इधर माइनस हो जाएगा, जिसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 4th part में समझाया था, पहला का फोर्थ वाला जो समझाया था वही चीज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। ये जो हमारा 5√2 है वो उधर जा करके प्लस वाला 5√2 हो जाएगा। इस तरीके से हमने क्या किया, साइन को केवल चेंज किया है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, √2 को एक साइड ही रहने देंगे, हम लोग 5 को लेंगे इधर, तो 5 जो होगा दोनों के डिनोमिनेटर में आएगा। ध्यान रखना कि ये जब आएगा तो कंप्लीट डिनोमिनेटर में आता है। इसको ऐसे भी लिखते हैं, मैं आपको एकदम डिटेल में लिख के दिखा देता हूँ साफ सुथरा। इसको आप ऐसे 1/5 कर दो, क्योंकि यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में था, इधर आकर के डिवाइड में होगा, इक्वल क्वेश्चन में √2 बचेगा। अब ये जो 5 है यहाँ 4 के नीचे 1 छुपा हुआ है तो उससे भी मल्टीप्लाई होगा, तो 4 बाई में 5 आ जाएगा और माइनस में a divide by 4, sorry 4 बोल रहा हूँ, 5 और b आ जाएगा, 5 का b से मल्टीप्लाई करो 5b और इक्वल के साइड में √2 बचेगा। तो ये इसमें आपको करना है कि आपको √2 को एक साइड कर लेना है पूरा पूरा और बाकी सबको एक तरफ कर लेना है, और फिर से सारी चीज़ों को सेम टू सेम लिख देना है कि हमने क्या देखा था, a by b is rational, a by b जो था वो हमारा रैशनल था, इसीलिए अगर हम लोग a by B में 4 माइनस 5 में से a by 5b को माइनस करेंगे, क्योंकि ये रैशनल है तो इसमें से आप देखो रैशनल में पहले आप 5 से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ये रैशनल ही रहेगा पूरा का पूरा, ठीक। अब उसमें से आप 4 बाई जो रैशनल नंबर में से एक रैशनल को माइनस करोगे तो भी आपका आंसर रैशनल ही आएगा। तो यहाँ पर लिख दो आप लोग is also rational, और यहीं से हमारा क्या हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है। इसको आप इक्वेशन नंबर 1 ले लो, ये वाला जो था हमारा नीचे में इसको इक्वेशन 1 मान लो, और वही सारी चीज़ों को लिख दो कि from equation number 1 √2 is also rational, और ये क्या हो गया, which is a contradiction, which is a contradiction, ठीक है, ये कॉन्ट्राडिक्शन है। सो √2 is irrational number, ठीक है, ये क्या होगा, एक इरेशनल नंबर होगा। √2 नहीं यार, सॉरी √2 नहीं लिखना, ये पूरा पूरा इसको उतारना है ना, √2 के साथ साथ जो भी सारी चीज़ें इन सभी को उतारोगे। 4 माइनस में 5√2 था तो 4 माइनस में 5√2, ठीक है, सारे क्वेश्चंस में जो भी क्वेश्चन में दिया हुआ है ना पूरा पूरा लिखना है, केवल √2 को उतार के मत छोड़ देना, ठीक। तो इस तरीके से ये भी बनेगा।
इसके बाद वाले जो दोनों हैं वो भी सेम टू सेम यही तरीके से बनने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 5 और 6 सेम है, 5 and 6 are same to same, ठीक है, सेम टू सेम, जैसे जुड़वा होते हैं ना, शाहरुख खान सलमान खान वाला फिल्म वाला था ना, कुछ जुड़वा मूवी वरुण धवन का आया था, वही टाइप से भी जुड़वा हो गया। अब जो है क्वेश्चन नंबर 7, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका ही अलग अलग भी आता है। मैं आपको क्वेश्चन नंबर पहले तो 7 दिखा देता हूँ एक बार, जिनके पास बुक नहीं है वो बच्चे देख लो जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 7 में बोल रहा है कि 5 √5 है और प्लस में √3 है, इसको इरेशनल प्रूफ करना है। तो इस टाइप से भी आ सकता है, एक साथ वाला भी आ सकता है और अलग अलग भी आ सकता है कि √5 को इरेशनल प्रूफ करो या √3 को इरेशनल प्रूफ करो। तो इसमें आपको जो लंबा वाला मेथड है डिटेल वाला वो बनाना पड़ेगा और यही समझने वाली चीज़ है। ये सब तो बच्चों का खेल था, इसको कैसे बनाना है आइए मैं आपको समझाता हूँ। तो देखो यहाँ पर भी सेम काम स्टार्ट तो वैसे ही करेंगे हम लोग कि √5 प्लस √3 को अपन मान लेते हैं कि रैशनल नंबर, ओके। तो फिर से वही चीज़ होगा कि हमारा √5 प्लस √3 जो है वो इक्वल हो जाएगा ए डिवाइड बी के, यानी कि हमारे फ्रैक्शन के फॉर्म में, p by Q के फॉर्म में, रैशनल बाई जो हमारा रैशनल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म होता है उसमें ये इक्वल टू इस टाइप से कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब क्या करो कि इनमें से किसी भी एक को दूसरी तरफ आप ट्रांसफर कर दो। मान लो √3 जो छोटा है मैं उसको ट्रांसफ़र कर देता हूँ, तो इधर क्या बचेगा मेरे पास √5 बचेगा, इक्वल के उस साइड में ए बाई में बी और ये माइनस का √3 हो जाएगा। अब अगला काम क्या करें, हम लोग को तो रूट एक ही साइड चाहिए, दूसरे साइड हमको रैशनल बनाना है, एक साइड इरेशनल बनाना है, ताकि हमारा जो एजम्पशन है वो गलत हो जाए और फिर हम लोग क्या हो जाए यहाँ पर से इसको इरेशनल बोल दें फटाफट अपने आप को गलत साबित करके। तो मुझे इसको रैशनल बनाना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसका स्क्वायर कर दूंगा, तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। तो देखो होगा क्या कि शुरू में तो लगेगा कि मैं इसको रैशनल बना रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में इधर रैशनल बन जाएगा। मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड अगर लिखता हूँ इसको, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो दोनों साइड्स को स्क्वायर करने पर ये हो जाएगा √5 का स्क्वायर और इधर हो जाएगा आपका ए बाई में बी माइनस में √3 का होल स्क्वायर, इस तरीके से। तो भाई अगर ये ऐसे हो जा रहा है तो ए ये हमारा कंप्लीट ए है और ये मेरा कंप्लीट बी है मान लो, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लग जाएगा। तो ये तो मेरा √5 का स्क्वायर 5 बन जाएगा, इधर हो जाएगा ए का स्क्वायर, यानी कि ये मेरा ए का स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर ना, ये पूरा पूरा ए है, या फिर इसको आप एक्स मान लो, इसको वाई मान लो, तो एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर है, तो ये हो गया एक्स का स्क्वायर प्लस में वाई का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस में 2xy होता है, तो 2 हो गया, मल्टीप्लाई में x के बदले में ए बाई बी उतार देता हूँ मैं, और y के बदले हमारा √3 जो है वो उतर जाएगा। तो ये अब हमारा देखो काम बनेगा। अब √3 आपको एक तो दिख रहा है ना, अब देखो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी यहाँ से। ये हो गया आपका ए स्क्वायर डिवाइड में बी स्क्वायर, ठीक है, ब्रैकेट खोल करके यहाँ पर आप सॉल्व करोगे तो ये तो हमारा 3 बन जाएगा, माइनस में हमारे पास 2 है, ठीक है, और इधर हमारे पास ए बाई में बी है मल्टीप्लाई में, और मल्टीप्लाई में हमारे पास √3 भी है। तो 3 में से 2 माइनस होगा तो 1 आ जाएगा, और उस 1 को यहाँ पर लिखने की कोई जरूरत तो है नहीं, हम लोग जानते हैं 3 में से 2 माइनस होगा 1 आएगा, 1 को ए ही लिखा जाता है। तो हो जाएगा 5 equal to A square divide by में बी स्क्वायर, फिर ये प्लस माइनस माइनस होगा, लेकिन बड़े नंबर में प्लस की साइन तो प्लस वाला 1 आएगा, तो प्लस का ए बी, ठीक है, और रूट का 3 ऐसे बगल में लिख देते हैं, मल्टीप्लाई में है तो ऐसे बगल में लिख दो।
अब क्या करो कि सारी चीज़ों को एक एक करके इधर ट्रांसफ़र कर दो। तो इधर जो है बेचारा मेरा केवल और केवल क्या बच जाएगा, जो √3 है वही अकेला रह जाएगा, और मैं वही चाहता ही हूँ कि वो अकेला रह जाए। लेकिन एक सेकेंड यार, मैं गड़बड़ कर रहा हूँ। गड़बड़ क्या कर रहा हूँ, मैंने फ्लो फ्लो में इसको माइनस तो कर दिया, लेकिन कहाँ से माइनस होगा, यहाँ पर तो √3 इसके साथ चिपका हुआ है ना, यानी ये जो पूरा है ये √3 के साथ है। और मैंने आपको सिखाया था RS वाले में भी स्टार्टिंग में सिखाया था कि कभी भी अगर √3 √2 या कोई भी चीज़ है तो उसको हम लोग होल नंबर से सॉल्व नहीं कर सकते। जैसे कि मान लो 3 प्लस में √3 अगर ऐसे रहता है या फिर 2 √3 कुछ भी रहता तो ये अलग ही रहेगा, ये 3 इस 2 के साथ ऐड नहीं होने वाला है, सब्ट्रैक्ट नहीं होने वाला ना, ये ध्यान रखना है। तो मैं वही गलती कर दिया, तो ये वाला स्टेप मेरा गलत हो गया, थोड़ा सा फ्लो फ्लो में हो जाता है, कोई बात नहीं, इंसान हूँ, इंसान से गलती होगी ना। तो ये हो जाएगा आपका a square divide by b square, ठीक है। फिर एक काम करो कि ये जो प्लस का 3 है इसको एक बार साइड में लिख दो, क्योंकि बीच में आ रहा है तो मुझे ख़राब दिख रहा है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग कर रहा है ये। माइनस का 2ab कर लेते हैं, माइनस का 2 और ये √3 को एक साथ उतार दो, 2 √3, ठीक है। ये वाला हमने कर लिया एक साथ, मल्टीप्लाई कर सकते हो, प्लस माइनस नहीं कर सकते। ए डिवाइड बाई बी जो है उसको उतार लो, और ये जो प्लस का √3 है इसको थोड़ा, सॉरी प्लस का जो 3 है इसको हम लोग साइड में कर लेंगे। समझ में आया ना मैंने क्या किया, इसको अच्छे से लिख लिया सिस्टमेटिक, इसको साइड में कर लिया। अब इसको मैं पहले इधर ट्रांसफ़र करूँगा, तो ये हो जाएगा आपका 5 में से 5 माइनस में 3 इक्वल को साइड में a square divide by b square minus में 2 √3 और ए बाई में बी, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 2 यहाँ से। अब इसको भी आप इधर ले आओ, इधर ये क्या में हमारे पास, हाँ ये सब हमारे पास प्लस में है तो इधर आकर के माइनस का हो जाएगा, तो माइनस के साइन के साथ हमारे पास ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है, डिवाइड बाई में बी स्क्वायर इक्वल के उस साइड में माइनस का 2 √3 और ए डिवाइड बाई जो बी है उसको एज it is रहने दो, ठीक है, फिलहाल के लिए। अभी हम लोग सबको ट्रांसफ़र करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका, इसका ऐसे मल्टीप्लाई होगा तो 2b square और माइनस का ए स्क्वायर न्यूमरेटर में, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसके नीचे 1 छुपा हुआ है, एलसीएम वगैरह लोगे तो भी सेम ही आता है, तो मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है। इक्वल के उस साइड में हमारे पास कितना आ जा रहा है, 2 √3 और ए डिवाइड बाई बी आ रहा है। तो ये देखो, अच्छा माइनस की साइन भी है ना, ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर माइनस साइन है, इसको नहीं छोड़ना है भाई, नहीं तो ये भी गलत कर देगा, पूरा पूरा मेरे निपटा देगा। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ से, सबसे पहले तो मैं इस b से इस b को उड़ा देता हूँ, क्योंकि मैं देख रहा हूँ यहाँ भी डिनोमिनेटर में b है, यहाँ भी है। अगर मैं इस b को इधर लेकर के आऊँगा तो ये b का स्क्वायर नीचे में रहेगा और ये जो b है वो न्यूमरेटर में चला जाएगा ऊपर में, तो फिर ऊपर से नीचे कट हो ही जाएगा, तो मैं इस नीचे से एक b को उड़ा देता हूँ, ठीक है। तो मेरे पास 2b square minus में a square divide by b हो गया, इक्वल को साइड में माइनस का 2 √3 और ये a जो है वो एज it is अभी भी बचे हुए। अब हम लोग को तो इधर केवल √3 ही रखना है, तो बाकी सबको भी हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये हो जाएगा आपका 2b का स्क्वायर माइनस में ए का स्क्वायर, ये तीनों देखो आपस में मल्टीप्लाई में है, तो इधर आएंगे तो डिवाइड में हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा ये माइनस का 2 ये उतर जाएगा, ये ए उतर जाएगा और ये जो बी है ये उतर जाएगा। माइनस 2ab जो है डिनोमिनेटर में आ गया, ये बी पहले से था, माइनस 2 और ए डिनोमिनेटर में आ गया, इक्वल के साइड में केवल √3 √3 बच गया। तो बस यहीं से हमारा काम खत्म। मेन हम लोग को यही करना था कि जो भी रूट वाला वैल्यू है उसको बस एक साइड कर दो। पिछले जो क्वेश्चन हमने बनाया उसमें फटाफट ये चीज़ हो जा रहा था, इस बार मैंने आपको एकदम एक एक स्टेप करके बताया कि आप कैसे कैसे एक एक चीज़ को ट्रांसफर करते जाओगे और तब जा करके सिंगल √3 या √5 जो है हमारा एक साइड बचेगा। अगर आप उस टाइम √5 को उधर ट्रांसफर करे रहते ना, ये √5 को उधर ट्रांसफर किए रहते तो भी मेरा यहाँ पर √5 आता, ठीक। तो बस अब फिर आपको लास्ट में कुछ नहीं लिखना, जैसे पहले आपने किया था सेम टू सेम वही करोगे कि हम लोग लिखेंगे ए बाई में बी is a rational, ठीक है, ए बाई बी जो था वो एक रैशनल नंबर था, तो इसीलिए जो मेरा 2b का स्क्वायर आया है, 2b square minus में ए स्क्वायर डिवाइड बाई में, है ना, माइनस के साइन नीचे में लिखो तो भी ठीक है, नहीं लिखो तो भी ठीक है, minus 2ab is also rational, ठीक है। आप लोग जब बुक में देखोगे तो आप लोग दिखेगा कि सर ये तो हमारा पॉजिटिव में दिया हुआ था और ये थोड़ा सा आगे पीछे दिया हुआ है, आपका गलत आया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं बेटा, आगे पीछे भी लिखने के लिए कुछ नहीं किया उसने, उसने बस माइनस के साइन को कॉमन ले लिया, न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से माइनस के साइन को कॉमन लिया है। और आप ऐसे भी लिख सकते हो, बुक वाला भी मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। देखो माइनस साइन को जब कॉमन लोगे ना तो ये हमारा ए स्क्वायर प्लस में आ जाएगा और जो 2b square था वो माइनस में आ जाएगा इस तरीके से, और नीचे में भी आप माइनस साइन को कॉमन ले लोगे तो ये आपका 2ab हो जाएगा और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो ऐसे भी आप इसको लिख सकते हो जो आपके बुक में एज it is दिया हुआ था। तो ये भी सही है, ये भी सही है। एग्जाम में अगर माइनस का टाइम है आपके पास तो ऐसे लिख लेना, नहीं है तो ऐसे लिख करके छोड़ देना। तो हुआ क्या हमारे पास कि ये हमारा एक रैशनल हो गया और इसको आप ले लो इक्वेशन नंबर 1 और यहाँ पर फिर से वही लिख दो कि फ्रॉम इक्वेशन 1 अगर लेफ्ट वाला रैशनल है तो राइट वाला भी रैशनल हो जाएगा। √3 is rational, √3 हमारा क्या हो जा रहा है, एक रैशनल हो जा रहा है, which is a contradiction, ठीक है, which is a contradiction. हर जगह खुद यही करना है पूरे क्वेश्चन में, कॉन्ट्राडिक्शन कि खुद को गलत साबित कर देना है कॉन्ट्राडिक्शन के थ्रू। और अगर ये कॉन्ट्राडिक्शन है तो इसका मतलब ये हुआ कि हैंस हमारा जो √5 प्लस में √3 था, जिसको हमने क्या किया था, एक रैशनल नंबर मान लिया था और इसी रैशनल के मानने की वजह से हमारा कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है, तो इसलिए √5 plus √3 is an irrational number, ठीक है, ये क्या होंगे, एक इरेशनल नंबर होंगे। तो ये हो गया आपका कंप्लीट आंसर। I hope आपको क्वेश्चन नंबर 7 बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में समझने की कोशिश की है और इस टाइप से क्वेश्चन को ऐसे ही बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी ऐसे बनाना पड़ेगा या फिर उसके अलावा तुम लोग का √5 वाला, √3 वाला, है ना, √2 वाला, ये वाला भी थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इसका मेथड थोड़ा सा अलग रहता है। मैंने NCERT में आपको सिखाया है, आप NCERT की वीडियोज़ देख सकते हो, बाकी एग्जाम्पल्स मैं कराऊंगा तभी आप लोग को ये चीज़ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया। चलो देखते हैं अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है और इसका प्रैक्टिस जरूर करना ना, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मेथड्स को भूल जाओगे, तो प्रैक्टिस एक बार जरूर करना खुद से। तो देखो भाई अब इसके आगे क्या क्या क्वेश्चन दिया हुआ है ये तो समझ में आ गया और सेम टू सेम उसी तरीके से 11th वाला बन जाएगा, है ना, एकदम सेम टू सेम क्वेश्चन है। अब जो ये सारे क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं ना एकदम बड़े बड़े, तुम लोग सोच रहे होगे कि ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, लेकिन कुछ अलग नहीं है। जो चीज़ तुम लोग यहाँ पर किए हो ना, और तुम लोग लिख रहे थे ना कि √3 हमारा क्या है, एक इरेशनल नंबर है, we know that करके लिखते थे कि हम लोग को पता है √3 इरेशनल है और इस वजह से कॉन्ट्रडिक्शन हो जा रहा है। यहाँ पर वही चीज़ को क्वेश्चन में गिवन कर दिया है कि √3 जो है वो एक इरेशनल नंबर है। जैसे कि यहाँ पर जब हम नहीं लिख रहे थे ये √3 is rational number, ये हम लोग कहाँ से लिख रहे थे, ये हम सॉरी ये वाला which is contradiction हम लोग लिख रहे थे ना। तो यहाँ पर तुम लोग लिखोगे जब इस टाइप से सेम टू सेम बनेगा पहले क्वेश्चन की तरह ही, और फिर लास्ट में लिख दोगे कि it is given that √3 is irrational। यहाँ पर जैसे हमारा आया सेम टू सेम ऐसे ही आएगा मान लो, तो √3 is rational लिखोगे और फिर लिखोगे कि but it is given that √3 is irrational, same to same process, बस लास्ट में चेंज हो जाएगा और लिख दोगे which is a contradiction. Is that clear? और इस मेथड से नहीं बनाना, ये जो क्वेश्चन नंबर 7 है ये मेथड से नहीं बनाना है, तो बस मैं तुम लोगों को समझाने के लिए यहाँ पर स्टेटमेंट बता रहा हूँ कि लास्ट में इस स्टेटमेंट में बस इतना लिख देना है कि it is given that √3 is an irrational, बस ये लिखना है। बाकी बनेगा कौन से मेथड से, तो यही जो शुरू में हमने बनाया ना 1 2 3 4 5 6, ये जो मेथड तुमने यूज़ किया वही मेथड से ये 8th वाला भी बन जाएगा, 9th वाला भी सेम बनेगा, 10th वाला बनेगा। और किसी में डाउट रहे तो तुम पूछ सकते हो मुझे, इंस्टाग्राम मत पूछना यार, टेलीग्राम में पूछना, इंस्टाग्राम पे मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ ज़्यादातर, टेलीग्राम पे मुझसे बात कर सकते हो तुम लोग। किसी में भी कोई दिक्कत रहे तो सॉल्व करने में तुम लोग अपना सॉल्यूशन भेजना, मैं तुम लोग को बता दूंगा कि यहाँ पर ऐसे बन जाएगा ये, ठीक है। ये तो मैंने बता ही दिया, इसी टाइप से बनेगा पूरा सेम टू सेम। ये भी हमारा इरेशनल नंबर है, prove that 2√3 is in irrational number, इसको इरेशनल प्रूव कीजिए। और गिवन है कि √3 जो है वो इरेशनल है। देखो एकदम सेम टू सेम क्वेश्चन यही वाला है ना, ये वाला जो दिया हुआ था वही वाला यहाँ पर उतार दिया, बस नंबर को थोड़ा सा चेंज कर दिया और कुछ थोड़ी कर रहा है। तो सारे के सारे क्वेश्चन सेम टू सेम है बबुआ, और कुछ करना ही नहीं है। यही क्वेश्चन 2023 में आया था और यही क्वेश्चन 2009 में भी देखो आया हुआ है, 3 + √2, बस वहाँ पर हमारा 2 बाहर कर दिया है रूट के और 3 को रूट में डाल दिया है। तो इसी टाइप से ही क्वेश्चन आएगा और तुम लोग को सब में सेम ही मेथड यूज़ करना। तो एक बार प्रैक्टिस कर लोगे ना, 5-6 क्वेश्चन जब बना लोगे तो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक। इस टाइप से क्वेश्चन वैसे तो आता नहीं है, लेकिन अब चूँकि बुक में तुम्हारे अब दे दिया है 13th और 14th वाला, और ये जो 14th वाला वो NCERT exemplar का भी क्वेश्चन है, तो मैं तुम लोग को समझा देता हूँ कि इसको कैसे बनाना है। वैसे नहीं आता है, ध्यान रखना कि आएगा तुम्हारा यही क्वेश्चन, बाकी ये दे दिया है तो अपन इसको नोट्स में कैसे लिखेंगे वो समझ लेते हैं। तो देखो जो 13th वाला क्वेश्चन है ना वो कैसे बनेगा पता है, जैसे मैंने तुम लोग NCERT में √5 का सिखाया था ना कि √5 को इरेशनल प्रूव करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, सेम टू सेम वैसे ही करना पड़ेगा। यहाँ पर बोल रहा है कि रूट के अंदर p है उसको इरेशनल प्रूव कीजिए, कैसे करेंगे। तो देखो हम सेम टाइम काम करना है आप लोग को। सबसे पहले तो इसको एक रैशनल मान लेना है, एज्यूम कर लेना है। फिर हमारा ये एज्यूम करने के बाद क्या हो जाएगा भाई, जो p है वो इक्वल टू हो जाएगा a divide by b के, जहाँ पर a और b इसको ऐसे लिखना पड़ता है, इस टाइप से जो क्वेश्चन आता है ना उसमें लिखना पड़ेगा कि a and b are co prime numbers. ये जो है हमारे ए और बी को प्राइम नंबर्स है। को प्राइम नंबर का मतलब क्या होता है, ऐसे नंबर जिनका जो कॉमन फैक्टर है वो केवल 1 होता है, उसके अलावा कोई दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं होता है, ठीक है। And b is not equal to 0, ये भी लिख देना, ओके। तो अब यहाँ पर से हम लोग को क्या करना है ना, इस p को यहाँ पर आप लोगों को कुछ इस तरीके से सॉल्व करना है कि हमारा p जो है इन दोनों का फैक्टर आ जाए। तुम लोग को √5 वाला अगर बनाया होगा NCERT वाले क्वेश्चन से तो तुम लोग को याद होगा, वही चीज़ करना है, आता नहीं है लेकिन अब हॉट्स वाले क्वेश्चन में दे दिया तो मैं करा ही देता हूँ। क्या करोगे, स्क्वायर करोगे दोनों साइड को, स्क्वायरिंग बोथ साइड। अच्छा इससे ये भी होगा, चलो अच्छी बात है ये क्वेश्चन आ गया, इससे तुम लोग को जो बच्चे लोग NCERT अभी तक नहीं किया ना उनको एक आइडिया लग जाएगा कि ये वाला मेथड कैसे यूज़ किया जाता है इरेशनल प्रूफ करने के लिए। तो इसमें यार क्या करोगे कि ये आपका हो जाएगा यहाँ पर से रूट पी का, सॉरी बी लिखा जा रहा है गलती से, रूट पी का होल स्क्वायर, और इधर आपका a square divide बाई बी स्क्वायर हो जाएगा, है ना, दोनों का स्क्वायर होगा जब स्क्वायर होगा तो ध्यान रखना। तो ये आपका p square equal to a square divide by b square हो गया। अब बी स्क्वायर को इधर ट्रांसफर कर दो तो ये हो जाएगा आपका b square multiply p square, या फिर पी को पहले लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को मैं कॉन्सेप्ट समझा सकूँ। पी स्क्वायर मल्टीप्लाई में b square equal to a square, ये निकल करके आ गया यहाँ पर से। अरे यार मैं पी स्क्वायर कहाँ लिख रहा हूँ, पगला उगला गया हूँ, थक गया हूँ लगता है, कोई बात नहीं, सुबह से वीडियोज़ बना रहा हूँ ना, NCERT का वीडियो मैंने बनाया, फिर क्लास 9 का बनाया, RD Sharma का बना रहा हूँ, थक जाता हूँ। रूट पी का स्क्वायर जो होगा वो तो पी बन करके बाहर निकलेगा, स्क्वायर थोड़ी बन करके बाहर निकलेगा। मैं नहीं पता मैं कहाँ से मेरा ध्यान था, मैं जबरदस्ती स्क्वायर लिख रहा था। तो p multiply b square equal to a square आ गया। अब इसका ही मतलब तुम लोग को समझना है, यहाँ से एक कॉन्क्लूजन निकलेगा, वो कॉन्क्लूजन क्या निकलेगा कि जो पी है वो क्या करेगा, वो डिवाइड कर देगा ए स्क्वायर को। पी डिवाइड्स, अभी मैं क्यों करेगा वो भी मैं समझाऊंगा तुम लोग को। पी डिवाइड्स ए स्क्वायर, इसलिए जो पी है वो डिवाइड करेगा ए को also, p divide a also. अब इसको तुम मैं जो लिखा हूँ ना उसको समझो, ये लिखना तो पड़ेगा तुम लोग को एग्जाम में, लेकिन ये कहाँ से आया कैसे हुआ वो समझो। हम लोग यहाँ पर p multiply b square equal to a square लिखे ना, चलो थोड़ी देर के लिए p को एज्यूम कर लो कि p का वैल्यू 2 है, b square का वैल्यू को एज्यूम कर लो कि 5 है, और ए स्क्वायर जो होगा वो कितना हो जाएगा, तो 2 5 जा 10 हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा p था, एज्यूम कर रहे हैं हम लोग ना समझने के लिए, ये मेरा b square था और ये मेरा ए स्क्वायर था। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब 2 का 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तभी तो ये 10 आता है ना। तो जो भी इनका जब मल्टीप्लाई करके जब ये वाला पार्ट आ रहा है तो इसका ये मतलब हुआ कि ये पार्ट जो है इससे आराम से डिवाइड हो सकता है। हमको b से मतलब नहीं, हमको p से मतलब है। तो भाई 10 जो है वो 2 से डिवाइड हो सकता है कि नहीं, तुम ही लोग बताओ, आराम से डिवाइड हो सकता है। तो यहाँ पर जब ये 2 से डिवाइड हो जा रहा है तो it means कि हमारा जो p है वो ए स्क्वायर को डिवाइड कर देगा, समझ में आया ना। इसीलिए ये यहाँ पर इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये p जो है वो ए स्क्वायर को कैसे डिवाइड कर रहा है। उसी तरीके से जब नंबर रहता है ना तो उसमें भी कंफ्यूज आते हैं कि सर 5 जो है वो ए स्क्वायर को कैसे डिवाइड कर रहा है, तो वो इस वजह से डिवाइड करता है। ये इसका बेसिक कॉन्सेप्ट, भले मैं छोटा सा लिखा हूँ लेकिन बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, तुम लोग को हमेशा काम आएगा ये। और अगर ये ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो इसका मतलब कि वो ए को भी डिवाइड करेगा, ओके। तो पी जो है वो ए को डिवाइड करेगा। अब अगर पी ए को डिवाइड कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ कि पी जो है वो ए का फैक्टर होगा। जैसे कि जो ए स्क्वायर है 10 है, 10 को अगर 2 डिवाइड कर रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 2 है वो 10 का एक फैक्टर है, है ना, 10 का एक फैक्टर। इसको आप यहाँ पर इक्वेशन नंबर 1 मान लो, ठीक है। तो उसी तरीके से अगर p जो है वो a को डिवाइड करेगा तो a का एक फैक्टर p हो जाएगा। अब वही काम आप आगे भी करोगे। अब इतना आप लोगों को समझ में आ गया, ठीक है। मैं भी तो थक गया हूँ, एक सेकंड रुक जाओ, सांस ले लेता हूँ, ठीक है। चलो सांस तो ले ही लिया मैंने। अब हम लोग इसको आगे बनाते हैं। तो p divides a also हुआ। अब यहाँ पर क्या होगा कि हम लोग क्या जानते हैं कि अगर a को ये डिवाइड कर रहा है तो इसका मतलब कि p में अगर हम लोग किसी का भी मल्टीप्लाई करेंगे, मान लो अपन p में मल्टीप्लाई करते हैं c का, तो वो क्या हो जाएगा, इक्वल टू a हो जाएगा, क्योंकि p जो है वो a को डिवाइड कर रहा है ना। तो जैसे यहाँ पर जो चीज़ें हुई थी वैसे ये होगी, बस हम लोग c जो है एक कोई सा भी इंटीजर ले लेते हैं। यहाँ पर लिख देता हूँ मैं c is any integer, कोई भी नंबर हो सकता है c। तो उस वजह से जब हम लोग किसी भी नंबर से जब c का p का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा a निकल करके आएगा, इसीलिए हमारा क्या होगा, जो a होगा वो p से डिवाइड हो जाएगा। ओके, सेम रीज़न जो यहाँ पर हुआ था सेम वही चीज़ यहाँ पर भी हो रहा है, बस हमने c अपने मन से एक नंबर ले लिया है। क्यों लिया है, ताकि अब हम लोग अगले वाले के पास पहुँच सकें, नेक्स्ट वाले के पास।
तो अब यहाँ से हमारे पास a का जो वैल्यू हो गया वो कितना आ गया, PC आ गया, PC equal to a हो गया ना। अब a का जो वैल्यू उसको आप इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर दो, a equal to PC in equation number 1। तो इक्वेशन 1 में जब पुट करोगे a का वैल्यू तो वहाँ पर तो हमारा PB का स्क्वायर लेफ्ट में था, इक्वल के उस साइड में हमारे पास हो जाएगा PC का होल स्क्वायर हो जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पर देखो ना a का स्क्वायर था और a का वैल्यू हमने PC रखा है तो PC का होल स्क्वायर हो गया। तो ये हो गया आपके यहाँ से PB का, सॉरी P का स्क्वायर गलती से लिख लिया यार, P और B का होल स्क्वायर, होल नहीं बस B का स्क्वायर इक्वल के उस साइड में P का स्क्वायर और C का स्क्वायर। ओके, तो यहाँ से अपन क्या देखते हैं कि अगर मैं P से P को कट करना चाहूँ तो हो जाएगा, क्योंकि ये एक सिंगल P है, उधर अगर मैं लेके जाऊँ तो ये देखो B square equal to P square और C square होगा, नीचे में हमारा P आ जाएगा, तो ये P से ये P एक तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये से ऊपर ये कैंसिल हुआ तो जो B square है वो इक्वल आ गया P और C के स्क्वायर के, ठीक है। इसको अगर मैं इस फॉर्म में लिखना चाहूँ, तुम लोग को फिर से समझाने के लिए ऐसे लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ क्या, बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसको मैं पूरा पूरा इधर ले आकर के ऐसे लिख सकता हूँ, P multiply में C square equal to B square. तो सेम चीज़ यहाँ पर वही हो रहा है कि P का हम किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो B का स्क्वायर आ रहा है, यानी कि यहाँ से भी ये कंक्लूजन निकलता है कि जो P है वो B square को भी डिवाइड करेगा। तो इसलिए है ना, इसलिए हमारा जो P है वो क्या करेगा, P divides B square, B square को डिवाइड करेगा। इसका मतलब कि जो P है वो B को भी डिवाइड करेगा, तो P divides B also, ठीक है। यहाँ पर P और B वगैरह हो रहा है, इससे हो सकता है तुम लोग थोड़ा सा दिमाग कंफ्यूज हो रहा होगा, तुम लोग एक बार उसका 5 वाला जो है ना NCERT का वीडियो वो देख लेना, ताकि तुम लोग को अच्छे समझ में आ जाए। वहाँ पर नंबर रहते हैं ना तो नंबर को समझने में ज़्यादा आसानी होता है, P वगैरह में कंफ्यूज हो सकते हो थोड़ा सा, लेकिन नहीं होगे, मैं जितना धीरे धीरे समझा रहा हूँ उस हिसाब से। तो अब अगर ये यहाँ पर इसको डिवाइड कर रहा है और इसको अपन इक्वेशन नंबर 2 मान लेते हैं, तो ये वाले इक्वेशन से और वो पहले वाले इक्वेशन से हम लोग क्या देख रहे हैं कि फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, 1 एंड 2 से हम लोग ये समझ में आ रहा है कि P जो है वो A का भी फैक्टर है और P जो है वो B का भी फैक्टर है। P is common factor of A and B, जो कि गलत हो गया, क्योंकि हम लोग को पता था कि A और B क्या है, को प्राइम नंबर है, हमने शुरू में लिया था ना A और B को प्राइम नंबर, और इसका मतलब ये हुआ था कि A का जो फैक्टर होगा या तो 1 होगा या तो A होगा, और B का भी जो फैक्टर होगा या तो 1 होगा या तो B होगा, लेकिन जो P है वो इन दोनों में कॉमन फैक्टर आ गया। तो यहीं से हमारा क्या होगा, एक कॉन्ट्राडिक्शन अराइज कर रहा है, है ना, it arise, या फिर आप लिख सकते हो it is a which is a contradiction, ठीक है। यहाँ पर आप लोग डायरेक्ट शॉर्टकट में ही लिखो, जैसे आप लोग को बाकी क्वेश्चन लिखो ना वैसे ही, which is a contradiction. ये क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, क्योंकि भैया हमने तो इसको को प्राइम लिया था जहाँ पर कॉमन फैक्टर आना नहीं चाहिए था। सो हमारा जो एजम्पशन है वो गलत हो गया और रूट पी जो होगा वो क्या होगा, इरेशनल होगा। तो is an irrational number. समझ में आ गया बबुआ लोग? तो ऐसे इस क्वेश्चन को करना रहता है और यही मेथड है पूरा पूरा √5 को, √3 को, √2 को भी इरेशनल प्रूव करने के लिए। बस यहाँ पर p दे दिया था और कुछ नहीं है, ठीक है। अब अगला वाला जो 14th वाला है ना, वो भी सेम टू सेम पहले की तरह बनेगा। रुको एक बार मैं समझा देता हूँ तुम लोग को क्वेश्चन दिखा करके। देखो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि p और q जो है प्राइम पॉजिटिव इंटीजर है, ये सब में ध्यान मत दो, बस ये देखो √p plus √q जो है उसको एक इरेशनल नंबर प्रूव करना है। तो जैसे तुम लोग √2 प्लस √3 को इरेशनल करोगे और जैसे मैंने तुम लोग को √5 प्लस √3 इरेशनल करने के लिए बताया ना, सेम वैसे ये भी होगा। वैसे एग्जाम में बता दे रहा हूँ फिर से कि ये क्वेश्चन नहीं आएंगे, आएंगे तो अलग अलग ही आएंगे, या तो ये क्वेश्चन आएगा तो इस फॉर्म में आएगा या फिर इस फॉर्म में आएगा, ये क्वेश्चन आएगा तो √5 या √3 या √2 इस टाइप से करके आएगा, ठीक है। तो सेम टू सेम है। तुम लोग को मैं अगर हिंट दिखाना चाहूँ, हिंट दिया है क्या बुक में? हाँ दिया हुआ। देखो जो चीज़ मैं करवाया था ना अभी पिछले वाले क्वेश्चन में, सेम वही चीज़ यहाँ पर किया होगा। देखो इसको इक्वल टू ए मान लिया, फिर उसके बाद इसको डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया, क्यू को डायरेक्ट ट्रांसफर करके फिर स्क्वायर कर दिया, जैसे हमने वहाँ पर उस वाले क्वेश्चन में किए थे। कौन सा क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर 7 था, है ना। तो क्वेश्चन नंबर 7 में जैसे हमने किया था सेम टू सेम वही कर रहा है, बस वहाँ पर नंबर था और यहाँ पर पी और क्यू है। फिर वही चीज़ है कि ए प्लस बी को होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाएगा, चीज़ों को ट्रांसफर करेगा और एक साइड कोई ना कोई इरेशनल को रखेगा। तो देखो यहाँ पर एक साइड में √क्यू को रख लिया, और √क्यू जो था वो हमारा इरेशनल आना चाहिए था, क्योंकि ये क्या है हमारा को प्राइम नंबर दिया हुआ है ना। प्राइम नंबर क्या होते हैं? इरेशनल होते हैं रूट के अंदर। तो ये हमारा इरेशनल है और इधर इक्वल टू साइड में देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये सब आ रहा है, यानी कि ये तो हमारा रैशनल आ जा रहा है। तो इरेशनल इक्वल टू रैशनल आ गया तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया। तो बस वही चीज़ है जो हमने क्वेश्चन नंबर 7 में किया था वही है, बस पी और क्यू के फॉर्म में है। तो देखो यार मैं तुम लोग को समझा दिया पूरा का पूरा क्वेश्चन और I hope तुम लोग को बहुत अच्छे समझ में आया होगा। बस तुम लोग को एक चीज़ का खराब लग रहा होगा कि सर पूरा पूरा क्वेश्चन लिख के दिखा देते हैं तो हम लोग को छापने में मज़ा आ जाता है, हम लोग अपने नोट्स कंप्लीट कर लेते हैं। लेकिन नहीं यार, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम लोग कंप्लीट करेंगे पूरा पूरा सिलेबस, ताकि मैं तुम लोगों का केवल नोट्स पूरा करने में मदद ना करूँ, इस बार मैं तुम लोग को टॉपर बनाने में मदद करना चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर तुम लोगों को मेरा एफर्ट पसंद आ रहा हो, देखो मैं रोज़ा वोज़ा रख करके तुम लोग इतना मेहनत से पढ़ा रहा हूँ, सुबह से वीडियो बना रहा हूँ, तो तुम लोग जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, बेल आइकन वगैरह जो भी है दबा दो और वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके बताना है कि तुम लोग को कैसा लग रहा है, पढ़ने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सारी चीज़ तुम लोग मुझे कमेंट करके बताओगे, ठीक। थोड़ा सा एनर्जी मुझे कम तुम लोग को फील हो रहा होगा कि सर धीरे धीरे बोल रहे हैं, वो इस वजह से क्योंकि मेरा फास्टिंग चल रहा है, रोज़ा बहुत खतरनाक फास्टिंग होता है, तो उसमें पानी वानी कुछ नहीं बना रहता है ना, इस वजह से थोड़ा सा एनर्जी कम है। नहीं तो मेरा जो इंटेंट है बस पूरा एकदम साफ है कि इस बार तुम लोग को टॉपर बना के रहूँगा मैं। क्लास 10th में तुम लोग का एक नंबर भी नहीं छूटेगा मैथ में, जो बच्चे मुझसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.